Hello everyone, welcome and welcome back to my channel Mercy Singh. और आज का वीडियो मैं आप लोग सभी के लिए स्पेशली बनाई हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और आप लोगों को प्लीज़ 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 ये इस वीडियो को स्किप करे बिना आप लोगों को देखना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं।
पहले तो सभी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन जिन्हें 60% एंड 75% मिले हैं। तो यहाँ पे एक बात है कि 60% लड़कों को नहीं पर लड़कियों को मिलने से बहुत बड़ी कॉन्ग्रेचुलेशन है, क्योंकि उन्हें स्कूटी मिलेगा। और लड़कों को 75% होना होगा तभी जाकर उनको एक ऐसा ब्लू स्कूटी मिलेगा, ठीक है। और ये मेरी बातें नहीं है, ये हमारे सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा सर का बात है, ठीक है, मतलब उनका प्रॉमिस है।
2024 सेशन के जो गर्ल्स स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 60% अगर मार्क्स कैरी किए हैं तो उनको स्कूटी प्रोवाइड किए जाएंगे। पर मिनिस्टर ने ये बताया है कि लास्ट ईयर हम लोगों को कोई भी नोटिस नहीं दिया गया था पहले से कि 60% को इस बार से नहीं देगा, 75% मिलने से ही दिया जाएगा। तो इस बार उनके तरफ से, एजुकेशन बोर्ड के तरफ से कोई भी इंफॉर्मेशन अपडेट्स नहीं आया था। इसके वजह से इस बार जितने सारे 60% मिलने वाले लड़कियां हैं सबको स्कूटी मिलेगा, पर नेक्स्ट टाइम से नहीं मिलेगा, ये बात बता दिया गया है। चीफ मिनिस्टर ने 12 जून को एक कॉन्फ्रेंस रखा था, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके बोला है कि इस बार के 50,000 जो गर्ल्स स्टूडेंट है उनको दिया जाएगा, पर नेक्स्ट ईयर से ये नहीं होगा। डायरेक्ट 75% जिन जिन लड़कियों को मिलेगा उन सारी लड़कियों को स्कूटी देगा, ठीक है। तो ये आप लोग कंफर्मेशन कर सकते हो, एक न्यूज़ चैनल में जाके सर्च कर सकते हो उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या बताया है, ठीक है। और उसके बाद ये स्कीम के बारे में थोड़ा जानते हैं। तो ये 2024 सेशन के स्टूडेंट्स के लिए दिया जाएगा। अभी pragyan Bharati SCOOTY Scheme कहा जाता है। तो ये स्कीम इसलिए आप लोगों के लिए बनाया गया है ताकि बहुत सारे गर्ल्स स्टूडेंट को एनकरेज कर सके स्कूटी देकर कि वो हायर education के लिए पढ़े और मन लगाकर पढ़े। अभी 60% का जो कट ऑफ रखा है तो 60% मिलने के लिए, स्कूटी मिलने के लिए बहुत लड़कियां पढ़ेंगे। फिर अभी 75% कर दिया जाएगा तो हर लड़कियां 75% मिलने के लिए बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। तो ये थोड़ा मोटिवेशन डालने के लिए आप लोगों के लिए ये स्कीम लाया गया है। तो ये आप देख सकते हो, स्कूटी का आप चॉइस कर सकते हो, लड़के लड़की के लिए दोनों अलग-अलग कलर का स्कूटी दिया जाएगा। तो आप देख सकते हो इधर में बहुत सारा कुछ मेंशन किया गया है, थोड़ा सा अपडेट किया है वेबसाइट में। तो 60% मार्क्स का मैंने बार-बार वही बता रही हूँ, ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स को 60% अगर मिला है, लड़की हो आप, तो आपको एक रेड स्कूटी मिलेगा। और अगर लड़के हो तो 75 परसेंट का मार्क्स आपको रहना होगा या फिर उससे ज़्यादा होने से भी बेहतर है तो आपको एक ब्लू स्कूटी मिलता है। और कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे, valid mobile number, Aadhaar card और आपका application number, students roll number, class twelve का मार्कशीट, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और आपको लॉगिन करने के लिए ईमेल आईडी भी चाहिए होगा और पासवर्ड। और बहुत सारे लोगों को कुछ कुछ बातें नहीं पता है तो डायरेक्ट comment कर देते। मैं फिर से बता रही हूँ, आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट में जाना है। कभी कभार तो ऐसे होते बीच में फेक मतलब मेरिट लिस्ट निकल जाते हैं, बहुत पहले का मेरिट लिस्ट भी निकल के कहा जाता है कि ये 2024 का मेरिट लिस्ट है, आप लोग चेक कर लो, पर ऐसा नहीं होता है। गवर्नमेंट, Assam गवर्नमेंट के तरफ से ही आप लोगों को एक मेरिट लिस्ट आएगा जहाँ पे आपका students name, roll number, allotted dealer name, token number etcetera सारा कुछ लिखा रहेगा। तो आप लोग उधर से ही आपके डीलर के पास जाके आप सारा कुछ डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड कर सकते हो, मतलब दे के आ सकते हो, सबमिट करके आ सकते हो, ठीक है।
तो आप अगर एलिजिबल होते हो तो ये जो गवर्नमेंट स्कीम है इसमें आप लोगों को एक स्कूटी मिलता है। आप सभी को पता ही है स्कूटी मिलता है, पर सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी परसेंटेज मिलने से ही नहीं होगा। जैसे कि प्राइवेट स्कूल का पहले मैंने एक बार बताया था, प्राइवेट स्कूल होने से नहीं होगा। प्राइवेट मतलब मैंने मेंशन किया था कि प्राइ सी बी एस ई होने से नहीं होगा, पर SEBA Assam higher secondary education council जो गवर्नमेंट स्कूल के अंदर आता है या फिर प्राइवेट स्कूल भी हो सकता है, तो उन स्कूल में पढ़ने वाले स्टूडेंट को मिलेगा। और क्लास ट्वेल्व आप लोगों को sixty percent for girls and boys के लिए सेवेंटी फाइव परसेंट से पास आउट होने होंगे। और ये एप्लीकेंट मस्ट बी फीमेल जो लिखा है ये गलत है, अभी तक करेक्शन नहीं किया गया है, मेल भी एप्लीकेंट अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए आपको आधार कार्ड, स्कूल आईडी, ट्वेल्थ का मार्कशीट और जो भी अभी कॉलेज में पढ़ रहे हो उस कॉलेज का आपको रिसिप्ट भी दिखाना होगा कि आप अभी पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है। और बहुत ही जल्द एक मेरिट लिस्ट निकलेगा जिसमें आपका नंबर, नाम, स्कूल, कॉलेज सब कुछ लिखा रहता है और डीलर का नाम भी लिखा रहेगा जहाँ पे आपको जाके आ, स्कूटी लेनी होती है, ठीक है। और एक बात, परमानेंट रेसिडेंट ऑफ Assam जो हो उनको ही मिलेगा, जो बाहर के स्टूडेंट हो जिनका पीआरसी Assam का नहीं है तो उन्हें ये स्कीम नहीं मिलेगा, ठीक है।
और आप लोगों को अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and subscribe करना मत भूलना और मेरे चैनल को ग्रो होने में मदद करो। Till then stay safe, stay healthy, stay tuned for next video. Bye bye.